फेलो दोस्तो वेलकम टू एसके से टाइम्स दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे समानने बिज्ञान के कुछ महत्पुर्ण प्रस्न जो की एक्जाम्स के पॉइंट आविव से इंपोर्टेंट होने वाला है दोस्तो यह साड़े प्रस्न जो है आपको पूछा गया प्रस्न है और सभी एक्जामों में आचुके हैं तो इस तरह की प्रस्न जो है आपको इस वीडियो में बताया जाएगा और इस वीडियो के last में आप से एक home bug के रूप में प्रशन दिया जाएगा उसका answers आपको comment box में comment करके बताना है ठीक है तो ये सबी जो प्रशन है ये आपको railway NTPC, group T and MTS, SSC, CHSL ऐसे examo के लिए काम आ सकते हैं तो उमीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी और ये questions आपको पसंद आएगी तो चलिए दोस्तों लोग चलते हैं प्रश्न की ओर सबसे बात करते हैं कुश्चिन नमर एक की ठीक है दोस्तों बात करते हैं कुश्चिन नमर एक की कि के सांसर जाएगा बी के सांसर जाएगा 300 gram होता है थिक दोस्तों करते हैं कि हिरदय वनचीत होता है हिर्दय पेशजिषक है ङnejग चिक पेशीया eject चिक difí एक चिकन पेशी से तो इसका उलगा मेरा सी के सांसर चलाएगा चिक पेशीयागा हो जाईगा ठीक है यहाँ सी यह जान लेजैंकि एच्छिक पेसियां जो हतीह अस्तियों के साथ जुरी रहती है जो इक्षा सक्ति कोने करनें करती है तो सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाले वीडियो को मिल टार रहे और आपको यह यह भी वीडियो नहीं चूते और इस वीडियो से आप लाब लें ठीक है दोस्तो चलिए नेक्स्ट कुर्शन की बात करें दो कुर्शन मर तीन की कहता है रूमेटिक हिर्दय रोग का इलाज किसकी मदद से किया जाता है तो इसका जो एंसर्स हो जाएगा दोस्तो इसका एलाज का जाता है तो एसे साथ जाएगा तो एसे परीन के साथ इससर्स चला जाएगा कि स्वस्त क क के लिए भ्यक्ती को लेना होगा संटुलित अहार प्रयाप्त निंद्रत यानि कि एक स्वस्त रहने के लिए मनुश्य को संतुलित महात्रा में अहार लेना होगा और प्रियाप्त महांद्रा में निंद लेना होगी और क्या लेना होगा तो यहां से यह नहीं हो सकता है सही मात्रा में सरारिक बयाम करना यह हो सकता है तो मेरा सी के साथ एंसर चला जाएगा तो सी के साथ एंसर चला जाएगा नेक्स कोशन की बात करते हैं क्याता है व्यस्क व्यक्ति के हिर्दय धरकन की जो दर होती है वह क्या होती है तो वह जो होती है दर दोस्तो प्रती मिनट सतर से असी बार होता है यहां से आप यह जान लीचे दोस्तो हिर्दय में संकूचन और सिथलन के समुलित रूप से सीथिलन और संकूचन के रूप को ही हिर्दाधरकन कहा जाटा है और यह जो होता है एक व्यस्क व्यक्ती में कितना होता है लगभग 72-2025 प्रती मिनट होता है और भुर्ण अवस्था में जो हता है यह होता है 150 वार 150 वार प्रती मिनट होता है ब्रुनिवेस्था में और व्यास कर व्यक्ति में 72 बार होता है तो यहां 80 से 70 से 80 के बीच में आ जाएगा छेलिए नेक्स कोशन का बात करते हैं करते हैं करता हिर्दया यानि कि मर नंभी निम्लिक्त में से किस कारण से होती है ही लिए हां हीसले मिंधर को मिधा, को जाती हैं, ठीक होदे,कि बढ़िया बढ़िया, आपको दे रहा है तो आप अगर इस चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिये चु कहता है दिल की फुस्पुसाहट यानि की मर्मर से क्या पता चलता है तो यहां से जो पता चलता है दोस्पुर्ण कपाट यानि की बालव का पता चलता है ऑक्सिजन की कमी दिल का विस्थापन मांस विस्यों यह सब नहीं होगा क्या हो जाएगा दोस्पूर्ण का पार्ट यानि कि बाल्व का पता चलता है ठीक है मित्रों यहां से यह जान लिजिए यह जो बाल्व दोस्पूर्ण का पार्ट होता है इसको किसे मापा जाता है तो तो इसकोप着 ऐसे को माप आ जाता है थेट्व। कॉश्च और हिर्दय का काम क्या है of सब्सक्राइए हुँ आठ लोगों का है काता है काॉन सी शीरा फेफर हो से राक नसे हीर्दय में करते हैं को ऑन सी शीरा फेफरो से हिर्दय में डिक जाती है डाइख मोजारी कितर पाइख हो दोस्तों किसके साथ जाएगा तो फुफुस सीरा तो फुफुस सीरा जो होती है हिर्दय में सुद्रक्त लाती है यहां से यह जाने जो फुफुस सीरा जो है फेफरे से हिर्दय में बाए भाग से सुद्रक्त लाती है कहां से लाती है तो बाए भाग से सुद्रक्त लाती है दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कर लिजिएगा चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं किसको हिर्दय का प्रारंभिक पेस्मेकर कहा जाता है तो इसका एंसर सोगा दोस्तों प्रारंभिक पेस्मेकर तो आप यहां से यह जान लिए दोस्तों कि हिर्दय जो होता है чार भागों में बाजित होता है चार भागों में बटा होता है जहां से दोस्तों यह जान लेजिए आप कि यह जो दिल का धरकन उत्पन करता है कौन करता है तो आर ए करता है ठीक है आर ए जो है दिली की धरकन उत्पन करता है ठीक है ठीक है दोस्तों चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं तो क्वेशन में एगारा की तो क्वेशन में एगारा isz लिदाई में तो यहां से यह जान लेजिए कि ऊपर च्छोटे दाएं और बाये होते हैं और के बढ़े दाएं और बाये निले होते हैं वह तो यह स्ज Todos के बात करें तौस्त सेम क्टेंगों 1000 8 अब नेक्स्सक्राइब करते हैं अब नेक्स्सक्राइब क्यों की बात करते हैं, किसने किया था है. किस ने किया था तो ऐसमेरा सभी जानती होंगा चलूर जल्दी इसका कॉमेंट बताई जल्द सघ जल्द डिली कॉमेंट करके बताई दोस्तो तो क्या हो जाएगा इसका good جाएगा , क्या भैन्हाद , क्या भी है था ? नेक्स्ट कॉस्षं के बात करते था था ? आपका यहा पे यह दुन्दला घूह लाजाता conclusion r16 कि ELIS Chi जी किसकी गतिवीदियां को दरसाता है तो इसका एंसर हो जाएगा दोस्तो मेरा बी के साथ चला जाएगा हिर्दा की गतिवीदियां को दरसाता है एसीजी होता कहा है दोस्तो इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम एक परकार का कहा है जो घर्दा की गतिवीदियों को दरसाता है चीक है दोस्तो नेक्स कोशन की बात करते दोस्तो कोशन मेरे 15 की और साथ ये लास्ट कोशन होगा मानवो का एक मिनट में लगवग कितनी बार हिर्दय अश्पंदन होता है दोस्तो वही कोशन बार बार रिपीटेट हो रहा है तो कितने होता है 72 बार जो होता है मानवो का एक मिनट में लगवग कितनी बार हिर्दय अश्पंदन होता है तो 72 बार इससे पहले भी कोशन ये आई है और ब्रुन अविस्ता में कितना होता है तो 150 बार होता है यह भी याद रखना है आपको इस तरह की कोश्चन भी पूछ दिया जाता है नेक्स कोश्चन की बात करें दोस्तों होमबर्ग की रूप में आपको यह कोश्चन दिया जा रहा है और अगले वीडियो में आप इसका जो कोमेंट है इसमें आप बताए और अगले वीडियो में इसका एंसर बता दूँगा तो होमबर्ग की रूप में आप यहां से देख लेजी हिर्दय की धरकन को उत्तेजित करने वाले हार्मोन्स का नाम बताए तो आप उत्तर जो है कोमेंट बैक्स में देख सकते ह दे सकते हैं ठीक है तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी पसंद आई होगी ठीक है तो आप इसे लाइक कर ले और अभी तक के शनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लिस सबस्क्राइब कर लिजे और साथि स्वक्षता बनाए रखे धन्यवाद